तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 42 में हमसे क्या पूछा गया है। A train accelerates from 20 kilometre per hour to 80 kilometre per hour in 4 minutes. How much distance does it cover in this period? Assume that the tracks are straight. तो जो यहाँ पे ट्रेन है वो यहाँ पे क्या कर रही है, एक्सेलरेट कर रही है, अपनी स्पीड को क्या कर रही है, बढ़ा रही है। पहले उसकी स्पीड यहाँ पे कितनी थी, 20 किलोमीटर पर आवर थी, और बाद में हमारे यहाँ पे कितनी हो गई, 80 किलोमीटर पर आवर हो गई। ये सिर्फ यहाँ पे 4 मिनट में हुआ है और हमें यहाँ पे बताना है कि इसने यहाँ पे कितना डिस्टेंस कवर किया इस पीरियड में, और जो यहाँ पे ट्रैक है वो स्ट्रेट दे रखे हैं। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो इसको यहाँ पे हम कर लेते हैं सॉल्व। तो जो हमें यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी दे रखी है वो यहाँ पे 20 किलोमीटर पर आवर दे रखी है। तो यहाँ पे क्या होगा, u equal to 20 kilometre per hour. U हम यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी से डिनोट करते हैं एंड फाइनल को v से करते हैं। तो v हमारे यहाँ पे कितना दे रखा है, 80 किलोमीटर पर आवर दे रखा है। टाइम हमें यहाँ पे कितना गिवन है, 4 मिनट गिवन है। तो इसको भी हमें किसमें चेंज करना पड़ेगा, आवर में चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि हमें यहाँ पे initial and final velocity hour में दे रखी है। तो इसको हमें यहाँ पे 60 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, फोर वन जा फोर एंड यहाँ पे आ जाएगा 15। तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ गया, वन बाई फिफ्टीन आवर आ जाएगा। ठीक है, अब हमें यहाँ पे निकालना क्या था, हमें यहाँ पे निकालना था कि इसने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा। तो उससे पहले हमें यहाँ पे एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो एक्सेलरेशन फाइंड आउट करने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion का फॉर्मूला यूज करूंगा। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं using first equation of motion v equal to u plus a t. तो जो यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी वो हमें यहाँ पे 80 किलोमीटर पर आवर दे रखी है, इनिशियल यहाँ पे 20 दे रखी है। एक्सेलरेशन हमें यहाँ पे क्या करना है, फाइंड आउट करना है, और टाइम हमें यहाँ पे कितना रखा है, वन बाई फिफ्टीन आवर का दे रखा है। इसको यहाँ पे फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। जो हमारा यहाँ पे 20 है वो अगर यहाँ पे लेफ्ट साइड जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा। तो 80 माइनस ट्वेंटी इक्वल टू यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा, ए बाई फिफ्टीन आ जाएगा। इसको यहाँ पे फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, 60 equal to A by fifteen. Cross multiply करेंगे तो 15 ऊपर जाके क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये हमारा एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, फिफ्टीन सिक्स या नाइन्टी। तो यहाँ पे आ जाएगा 900 किलोमीटर पर आवर का स्क्वायर आ जाएगा। तो ये हमारे यहाँ पे एक्सेलरेशन निकल के आ चुका है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, second equation of motion formula use करके हम यहाँ पे डिस्टेंस निकाल लेंगे। तो डिस्टेंस को मैं यहाँ पे स्मॉल एस से डिनोट करूंगा। तो इसका जो फॉर्मूला होता है सेकंड इक्वेशन ऑफ motion का, वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, S equal to U T plus half A T square. तो हमें यहाँ पे निकालना क्या था, डिस्टेंस निकालना था, इसको एज इट इज ही रहने देंगे। इनिशियल वेलोसिटी हमें यहाँ पे कितनी गिवन थी, 20, और टाइम हमने यहाँ पे कितना निकाला था, वन बाई फिफ्टीन आवर निकाला था, प्लस हाफ एक्सेलरेशन अभी हमने यहाँ पे 900 निकाला, मल्टीप्लाई टाइम, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा वन बाय फिफ्टीन का होल स्क्वायर हो जाएगा। इसको यहाँ पे और फर्दर सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा ट्वेंटी बाय फिफ्टीन हो जाएगा प्लस, तो इसको अगर मैं यहाँ पे डिवाइड करूँ तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा फोर फिफ्टी आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ फोर फिफ्टी मल्टीप्लाई, और फिफ्टीन को फिफ्टीन से करेंगे तो कितना आएगा हमारा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आएगा। इसको अगर मैं यहाँ पे डिवाइड करूँगा तो यहाँ पे क्या होगा, यह दो बार में हमारा कट जाएगा क्योंकि two twenty five plus two twenty five कितना होता है फोर फिफ्टी होता है। तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, इसको भी यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं, फाइव फोर जा ट्वेंटी एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो ये हमारा आ गया फोर बाई थ्री प्लस का टू बाई वन। तो एलसीएम यहाँ पे कितना आएगा थ्री आएगा एंड ये हमारा आ जाएगा four plus and three to जा सिक्स, तो ये हमारे यहाँ पे आ जाएगा टेन बाई थ्री। तो टेन बाई थ्री हमारा किस में आएगा, किलोमीटर में आएगा, क्योंकि हम यहाँ पे क्या निकाल रहे थे, डिस्टेंस निकाल रहे थे। तो हमारे यहाँ पे टेन बाई थ्री किलोमीटर आ चुका है। इसको अगर यहाँ पे आप फर्दर डिवाइड करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे कितना आएगा थ्री पॉइंट थ्री थ्री किलोमीटर। तो होप आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।